डेढ़ साल में सरकार को कई बार फैसले क्यों बदलने पड़े हैं, सरकार मंथन करे। हुड्डा ने कहा कि किसानों का इतना लंबा आंदोलन उन्होंने तो अपने जीवन में नहीं देखा। बेरोजगारी बढ़ रही है, कानून व्यवस्था चरमरा चुकी है। सरकार किसानों की फसल पेमेंट का मामला किसानों पर छोड़े। उन्होंने सांसद नायब सिंह सैनी की गाड़ी पर हमले के विषय पर कहा कि जांच होनी चाहिए। प्रजातंत्र में शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन करने का सबको अधिकार है।
और अब भी जब ये फैसला कर दिया था इनसे सरकार, जब फैसला हो गया था फिर किसान की ऑप्शन छोड़ो, इस बात से सहमत है ये, किसान की मर्जी छोड़ो, छोड़ना भी चाहिए। मेरा भी पहले पिछली बार भी मेरा बयान आया था भाई किसान की मर्जी पे छोड़ दो, वो अगर सीधा पेमेंट लेना चाहे सीधा ले ले, आरती ले आरती लेने जाए, आरती तो एक किस्म से जो हरियाणा पंजाब और ये इलाका है उसमें आरती तो एक किस्म से ए टी एम है, उसका सहयोगी है, कोई बिचौलिया नहीं है ये। तो इस वास्ते ये एक दूसरे का दामन चोली का साथ है, इनका दोनों का फायदा, सारे वर्गों का फायदा है, किसान को फायदा है, मजदूर को फायदा है, आरतीयों को फायदा है, तो वो नीति को अपनानी चाहिए।
हुड्डा साहब, कल कल शाहबाद के अंदर चार किसानों के ऊपर तीन मुकदमा दर्ज हुआ है, क्या उसके बारे में?
ये जो अ,
देखिए मेरे को पूरा वो नहीं है, लेकिन प्रजातंत्र में शांतिप्रिय ढंग से प्रदर्शन करना प्रजातांत्रिक अधिकार है सबका, विरोध करना अधिकार है सबका, लेकिन गरिमाएं रखी जाती हैं। अब गरिमाएं मेरे को उसका पता नहीं है, उसकी जांच होनी चाहिए। किसी ने ऐसा कदम उठाया अलग बात है, लेकिन तीन सौ सात का तुमको मायने नहीं बनता ऐसा।
सर, नायब सैनी की गाड़ी को तोड़ा गया था।
गाड़ी पे किसी पत्थर मार दो, पत्थर मारा होगा, मैं इस बात का हितैषी नहीं हूँ कभी भी। मैं गरिमाएं क्रॉस पार की जाए उसका नहीं हूँ, पर प्रदर्शन का, विरोध का, सब गरिमा प्रजातांत्रिक उसमें होना चाहिए, लेकिन मेरे को उस इंसिडेंस का पता नहीं है, तो इतना मैं समझ सकता हूँ तीन सौ सात जो है अगर पर, शांतिप्रिय प्रदर्शन है, अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, तो ये उनका अधिकार है।
उसने जो एलिगेशन
तो सरकार जो है इस तरह लाठी से, मुकदमों से और इसे दबा नहीं सकती आवाज़।
सांसद
उसने जो एलिगेशन लगाया ना, सांसद ने एलिगेशन लगाया था, कहता जी वो कांग्रेस वालों ने करवाया है मेरे ऊपर हमला।
कांग्रेस पार्टी के प्रायोजित।
अपनी विफलताएं दूसरे पे बहुत आसान होता है कहना है। कांग्रेस कभी इस नीति पर नहीं चलती। होना चाहिए बारह परसेंट में ले रहे हैं। और अभी वहाँ लाडवा में मैंने खुद मॉइस्चर करा के देखा तो ग्यारह पॉइंट ग्यारह था और फिर भी नहीं उठाई जा रही थी। और जो वे वायदा था कि भाई अड़तालीस घंटे तक किसान को पेमेंट नहीं मिलेगी तो उसके ऊपर ब्याज दिया जाएगा, डिप्टी चीफ मिनिस्टर का भी बयान आया, सरकार का भी बयान आया। तीन तारीख से यहाँ उठी, एक तारीख को तीन तारीख को जहाँ उठा, आज तक पेमेंट नहीं आई है किसान की। और अब अब इस सीजन की, पिछले सीजन की आड़तियों के ऊपर जो बात थी उनकी पेमेंट नहीं आई, तो हर वर्ग जो है इस सिस्टम से परेशान है। जो वायदे इस सरकार के खोखले सिद्ध होते जा रहे हैं, ये ना किसान के हित के, ना मजदूर के, ना आड़तियों के। तो मेरा सरकार से आग्रह है भाई, जो पुराना सिस्टम था उसको चलाएं और ये किसान की मर्जी पर छोड़ें, किसान की मर्जी, किसान की ऑप्शन लें। शायद ली भी होगी पहले कि जो किसान सीधा पेमेंट लेना चाहे वो सीधा ले, जो आड़ती के द्वारा लेना आड़ती जाए। आड़ती झरना लगवाता है, वो आता है। अब मॉइस्चर भी कम कर दिया और जो टूट का मात्रा भी कम कर दी, और आज इसका खाद का भाव, जो डी ए पी का भाव बारह सौ कट्टे उन्नीस सौ कट्टा कर दिया। जो एन पी के का भाव जो जो यहाँ इस्तेमाल होता है, जिसका भाव ग्यारह सौ पैंतीस था, वो सत्रह सौ कर दिया। साठ परसेंट पचास परसेंट खाद का भाव बढ़ा दिया, डीजल का अंत नहीं, और बिजली का दो महीने की बिजली की गारंटी इरेवोकेबल, नॉन रिफंडेबल, वो बिजली के बिल की गारंटी दो। आज मैं पहले बबैन मंडी गया और लाडवा, अब कुरुक्षेत्र पहुंचा। यहाँ किसानों से भी बात हुई मेरी, और आड़त आड़तियों से भी बात हुई, और मजदूरों से भी बात हुई। जो आज जिस किस्म का सिस्टम बनाया है, तीनों जो है परेशान हैं, बहुत खफा हैं, क्योंकि पोर्टल से जो है सोलह लाख किसान हैं आज हरियाणा में, जिनकी रजिस्ट्रेशन तो आठ लाख की हुई है, पचास परसेंट की तो रजिस्ट्रेशन ही नहीं हुई, क्योंकि पोर्टल काम ही नहीं करता, पोर्टल लोड ही नहीं देता इतना। और अब भी ये बाहर ये बात आ रही है जी, पोर्टल कभी कुछ बता देता, कभी कुछ बता देता। बल्कि कुरुक्षेत्र में तो ये बताया एक किसान का अकाउंट नंबर ही बदल गया, तो कैसे होगा? ये सिस्टम जो है ये फेल सिस्टम है। और आड़तियों को कहें ये बिचौलियाँ हैं, बिचौलियाँ नहीं है, ये ये फैसिलिटेटर है। तो हमने पहले भी कहा था और शायद आड़तियों का फैसला भी हुआ था इस सरकार से, तो किसान की मर्जी पे छोड़ो दो, किसान सीधी पेमेंट लेना चाहे सीधा ले, जो आड़तियों के थ्रू लेना चाहे आड़तियों के थ्रू, ताकि रहे। क्योंकि मजदूर मजदूर अब कैसे मजदूरी लेगा? पहले तो आड़ती जो आड़ती ठेकेदार बनाते हैं वो तो अपना सीधा आड़तियों से लेते हैं, मजदूरी दे देते थे। अब उनको भी बड़ी भारी दिक्कत है, उनकी मजदूरी का कैसे हिसाब होगा। अब जो है किसान की फसल मान लो किसी की आज भी पक्की पक गई तो पंद्रह दिन तक तो उसको मैसेज नहीं आएगा। फिर क्या करेगा वो? अपनी फसल घर लेके जाएगा, घर से फिर मैसेज आएगा, मंडी में लाएगा, उसके ऊपर दुगना खर्चा पड़ेगा। नहीं तो अपनी फसल जैसे पकती थी किसान अपने आड़ती भी ले आता, बारिश होती तो आड़ती तिरपाल भी लगाता उसके ऊपर, अच्छी तरह वो उसका रख रखाव भी करता था और किसान भी आराम की नींद सोता था। अब पूरी पूरी रात उसको खतरा रहता है, खेत में कच्ची जगह छोड़ नहीं सकता है। धमकियों से कभी लोगों को नहीं होता संयम। तो लोगों को आप देख रहे हो चार महीने हो गए इतना शांति प्रिय मैंने तो अपने जीवन में आंदोलन देखा नहीं है, या आप में से किसी देखा तो बताओ।
किसान का सहयोग करना चाहिए, उसको प्रयोग नहीं करना चाहिए।
वो तो प्रयोग कर रहे हैं भाई। मेरा इस सरकार से आग्रह है किसान के ऊपर प्रयोग नहीं, सहयोग करो उसका।
कि वो कार्यक्रम करेंगे तो क्या लगता है आपको, जब माहौल इस तरह से हो तो क्या इस तरह के कार्यक्रम होने चाहिए?
स्थिति टकराव।
वो तो उनको उनको सोचना है, उनको आत्म मंथन करना है कि ऐसे हालात क्यों हुए। जनहित के फैसला लेंगे तो कभी अभी तो चुन के भाई डेढ़ साल पहले तो दस की दस सीट जीते हैं वो भारतीय जनता पार्टी, एक साल सवा साल पहले सरकार बनी है, तो उनको मंथन अपना आत्म मंथन करना चाहिए कि ऐसे फैसले क्यों ले लिए जा रहे हैं। फैसले ठीक लेंगे तो ऐसा नहीं है कोई।
और मुख्यमंत्री
ये जो हालात जो है वो उनके है कि सरकार विफल सरकार है। आज बेरोजगारी में नंबर एक हो गया हरियाणा, आज कानून व्यवस्था में चरमरा गया। आप कोई चीज़ देखो, और महंगाई कितनी बढ़ रही है, आम आदमी की पहुंच से बाहर हो रही है, उनका जीवन दुर्लभ हो रहा है।
तो मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमारे संयम के।
इस प्रकार से कमर तोड़ रही है आम आदमी की। किसान की तो लागत जो है वो भी पूरी होने का सवाल ही पैदा नहीं, लागत बढ़ रही है, आमदनी घट रही है। आड़तिया वैसे, व्यापारी वैसे परेशान है, वो गए हमारी मुनाफा तो गया दूर, बचत तो गई दूर, हम तो अपनी पूंजी खा रहे हैं, कब तक खाएंगे वो अपनी पूंजी। तो हर वर्ग परेशान है। मजदूर कह रहा है मेरे समय पे मजदूरी में तो रोज काम करता है, रोज दिहाड़ी लेता है जब उसका काम चलता है, अब कितने दिन तक इंतजार करेगा। पहले तो आड़ती देता था। तो ये आपके सामने है कि आज हर वर्ग परेशान है इस सरकार से, वायदे खोखले हैं। जो तेईस तीन तारीख को जिनका गेहूँ किसान का खरीदा गया, आज तक उसको पेमेंट नहीं मिली, नौ परसेंट ब्याज कौन देगा उसका। और जो किसान मैसेज की इंतजार कर रहा है उसका पहले अपने घर लेके जाएगा, फिर घर से मंडी में लाएगा दस दिन के बाद, उस पर जो खर्चा है उसको उसको जो खर्चा वाहन जो लॉजिस्टिक है वो किस पर पड़ेगी। और जो मान लो आपका कहते हैं सीलों में भी ले जा सकते हैं, सीधे सीलों में ले जाएंगे तो उसका ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा उसको कौन देगा। ये सरकार के कोई समझ से बाहर मामला है। ये ये इसको पूरे उस तरह से इसको करके ऐसा काम करें जो किसान के हित का हो, जो आड़ती के हित में हित का हो और मजदूर के भी हित का हो। ये
अड़ती अड़ती हड़ताल पर बैठे हैं सर, क्या कहेंगे?
है।
कुरुक्षेत्र से विनोद खुंगर, punjab nine के लिए।